हेलो एवरीवन, प्रीमिक्स में आपका स्वागत है। पाथवे टू प्रीलिम्स पांच हिस्ट्री के जस्ट लाइक वाव एमसीक्यूज हम करते हैं, ठीक है ना। सो, पिछले लेक्चर में, पिछला जो प्रीमिक्स हुआ था हमारा, उसमें हमने कातिलाना एमसीक्यूज किए थे और मैं आप लोगों के कमेंट्स पढ़ रहा था, अभी तक अराउंड 59-60 कमेंट्स देखा था मैंने जो आए थे 59 के अराउंड। तो उसमें ना बहुत लोगों का था कि सर और टफ बनाइए, और टफ बनाइए। तो देखते हैं अभी ये जो क्वेश्चंस हैं वो टफ इजी तो आप डिसाइड करेंगे। तो अगेन लास्ट में बताइएगा कि क्वेश्चंस टफ लगे, इजी लगे, इससे टफ बनाना है, इससे ईजी बनाना है, तो अकॉर्डिंगली हम पेपर को जो नहीं होता है, जो क्वेश्चंस के लेवल है वो बढ़ाया घटा सकते हैं, ठीक है। सो अगेन पांच क्वेश्चंस अलग अलग एरिया से होंगे और पहला क्वेश्चन भक्ति मूवमेंट पे आया था कि सर भक्ति सूफी पे क्वेश्चन डालो। लीजिए आपके लिए question, consider the following statement about Dadu Dayal. Dadu Dayal पे पहले एक पीवाईक्यू भी आ चुका है, एक क्या पीवाईक्यूज उनके ऊपर आया है। तीन स्टेटमेंट्स दिए हैं, कितने स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं? शगुन ट्रेडिशंस को रिफ्लेक्ट करते हैं, स्ट्रिक्ट एडहियरेंस, वैदिक रिचुअल्स, उनके फॉलोअर्स ने आश्रम सेट किया जिसको कि थम्बास कहते हैं। कितने स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं? पॉज कर लीजिएगा मेरे को। आंसर क्या है इसका? एक स्टेटमेंट आपका करेक्ट है, सगुन नहीं निर्गुण ट्रेडिशन को, गॉड विदाउट एट्रीब्यूट्स, ठीक है ना। स्ट्रिक्ट अधेरेंस नहीं, वो वैदिक रिचुअल्स को कंडेम करते हैं। वो बोलते हैं ये पॉलिथिज्म, आइडल्ट्री, इन सब चीजों में वो बिलीव नहीं करते हैं। वो बोलते हैं कि जाप जपो, नहीं होता आप देखते होंगे पेरेंट्स वेरेंट्स जब बूढ़े हो जाते हैं तो माला लेके अपना जप रहे हैं, जप रहे हैं, आगे टीवी चल रहा है, जप रहे हैं, जप रहे हैं। तो ये जपने वाला जो कॉन्सेप्ट है ये दादू दयाल इसको एडवोकेट करते थे। फॉलोअर्स जो है उन्होंने आश्रम सेट किया थम्बास, इसको आप सिम्बा से याद रख सकते हैं। और दादू दयाल कहते हैं कि बहुत छोटे थे जब छह सात साल के, तब कबीर से मिले थे, तो कबीर के भी एक तरह से फॉलोअर माने जाते हैं आपके दादू दयाल, ठीक है। सो दादू दयाल इस पे क्वेश्चन आया, आप ना ये भी ध्यान रखिएगा, कभी कभी वो पूछते हैं 1544 से 1603 दादू दयाल किसके कंटेम्प्ररी हैं। तो अगर मैं ये आपसे पूछूं और आप कमेंट सेक्शन में बताना क्या दादू दयाल अकबर के कंटेम्प्ररी हैं या नहीं है, इस तरह के क्वेश्चंस आ चुके हैं और आपको रेडी रहना पड़ेगा। तो यहां पे ये बातें की जा रही हैं कि निर्गुण जो भक्ति है उसको प्रमोट करते हैं, गॉड विदाउट एट्रीब्यूट्स। 1544 में उनका जन्म हुआ, 1603 डेथ हो गया। अगेन आप ये बताना कि जब उनका डेथ हुआ तब मुगल राजा कौन था, क्या वो अकबर थे या कोई और थे, क्या अकबर इनके कंटेम्प्ररी थे या नहीं थे, ठीक है। हमने क्या बोला कि ये जो वेदास हैं, कास्ट डिवीजन है, ये टेम्पल विजिट्स है, सबको कंडेम करते हैं। वो बोलते हैं जाप जपो, ओम ओम ओम, शिव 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 शिव, ठीक है। और इनके फॉलोअर्स दादू पंथी और इनके आश्रम जो इन्होंने सेटअप किए हैं उसको बोलते हैं हम थम्बास, शिम्बा। देख रहे हैं मूछ, शिम्बा याद रखिए, ओवर एक्टिंग जैसे मैं करता हूं तो थम्बास शिम्बा ऐसे आपको याद रहेगा, ठीक है। और वेजिटेरियनिज्म फॉलो करते हैं, दारू वारू नहीं पीते हैं बिकॉज उनके हिसाब से ये गंदी बात है, गंदी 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 बात। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं, पेयर्स दिए हुए हैं ऑथर और बुक, ठीक है ना। आपको ये बताना है कितने पेयर्स करेक्टली मैच्ड हैं, कृष्णदेव रॉय, गंगा देवी, अल्लासेनी पेदन्ना, कितने पेयर्स करेक्टली मैच्ड हैं।
तो अगेन मैं आंसर बताता हूं आपको। कृष्णदेव राय अमुक्ता मलयादा बिल्कुल सही है, गंगा देवी का मधुरा विजयम है, अल्लासेनी पेदन्ना ने मनु चरित्रमु लिखा है। अगेन विजयनगर पे ना एक वीडियो बनाया हुआ है हमने, आप देख लीजिएगा, मिल जाएगा आपको। उसमें हमने बातें की हैं कि अल्लासेनी पेदन्ना ने मनु चरित्रमु में कास्ट सिस्टम के बारे में डिस्क्रिप्शन मतलब बताई है चीजें, और हमने एक हिस्ट्री ऑप्शन का क्वेश्चन भी सॉल्व किया था। गंगा देवी मधुरा विजयम, जब हम स्टेटस ऑफ वुमेन की बात करते हैं तो ये कुछ एक्सेप्शनल सिनेरियोज में आती हैं जो दिखाता है कि कुछ हद तक होता है ना कि ऐसा नहीं है कि वुमेन बहुत ही नीचे तबके पे हैं, सबऑर्डिनेशन तो है, लेकिन कुछ ऐसी वुमेन भी हैं जैसे गंगा देवी जिन्होंने मधुरा विजयम किताब लिखी। कृष्णदेव रॉय की अमुक्ता मलयादा बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी हम देखेंगे एनसीईआरटी में इसका जिक्र है। तो आंसर क्या है? वन ओनली, सिर्फ एक ही स्टेटमेंट सही है, ठीक है। इससे पहले कि मैं आपको एक चीज दिखाता हूं, पहले देखिए एनसीईआरटी की हम बात कर रहे थे तो एनसीईआरटी एक बार देख लेते हैं। ये ना chapter seven, class twelfth NCERT chapter seven है, मैं इसको थोड़ा और बड़ा कर देता हूं ताकि आपको ये थोड़ा और अच्छे से दिखे। तो यहां पे देखिएगा कृष्णदेव रॉय, तेलुगु में उन्होंने लिखा अमुक्ता मलयादा, और यहाँ पे ना वो लिख रहे हैं आगे आने वाली चीजों के बारे में एक तरह से भविष्यवाणी कर रहे हैं कि जो भी ट्रेडर्स आ रहे हैं बाहर से, हमें उन्हें डिसेंट प्रॉफिट अलाउ करना चाहिए, नहीं तो वो हमारे एनिमीज के हाथों में जा सकता है। घोड़े वोड़े की बात चल रही है। और बहुत लोग ये भी कहते हैं कि जो बैटल ऑफ तालीकोटा में विजयनगर की हार हुई उसमें जो इंफीरियर क्वालिटी हॉर्सेस थे इनके पास, वो एक बहुत बड़ा रीजन है। तो आप देख रहे हैं एक तरह से अमुक्ता मलयादा आगे आने वाले फ्यूचर को बता रहा है। तो और एनसीईआरटी में इसका जिक्र है, मतलब आपको पढ़ना है, ठीक है। वापस चलते हैं अपने क्वेश्चंस पे। तो वन ओनली, अगेन हमारा जो थर्ड बैच है, जो लास्ट बैच है प्रीलिम्स क्रैश का, वो अभी चल रहा है, एट्थ जनवरी से स्टार्ट हुआ है, तो ज्यादा दिन बीते नहीं है, फटाफट ज्वाइन कीजिए। अम्मा इन्वायरमेंट से इसको स्टार्ट कर रही हैं, मनमीत मैम, अम्मा मतलब मनमीत मैम इन्वायरमेंट से स्टार्ट कर रही हैं। इन्वायरमेंट आपका फर्स्ट मॉड्यूल होगा और जहां तक मेरे को याद है हिस्ट्री आपका लास्ट मॉड्यूल होगा, वो आप एक बार शेड्यूल चेक कर लीजिएगा, right. So environment one of the most important areas of UPSC prelims, because आपको ये पता है कि IAS आईएफएस दोनों का सेम प्रीलिम्स है ना, फॉरेस्ट सर्विस का भी, तो इन्वायरमेंट का तो एक बहुत बड़ा कंपोनेंट रहेगा ही रहेगा, और इन्वायरमेंट जनरली सबका डाइसी रहता है। सो, आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे थर्ड बैच को, और अगर आपको कुछ डिस्काउंट चाहिए तो आप कोड यूज कर सकते हैं शुभ, S H U B H, शुभ मतलब अच्छा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब ये क्वेश्चन दिया हुआ है मुगल पीरियड से रिलेटेड है, लैंड है, बहुत सारे लैंड है वहां पे, पलौज, पराती, छाछड़, बांजर, बंजर। तो the point here is कि अब आपको ये बताना है कि इस लैंड का मीनिंग क्या है, ठीक है ना। पोलाज, पराती, छाछड़ कितने सही हैं, करेक्ट हैं। सो यहां पे पोलाज सही है, छाछड़ सही है, पराती कल्टीवेबल वेस्टलैंड नहीं है, इस, ये इसको बंजर कहते हैं। अभी मैं आपको ये याद करवा दूंगा तो टेंशन मत लीजिए। तो दो पेयर्स करेक्टली मैच्ड हैं, आंसर क्या होगा, बी टू ओनली, ठीक है ना। अब जब आप मुगल पीरियड पढ़ते हैं, जब्त सिस्टम, जब्ती सिस्टम, आईने दहशला सिस्टम फिर बाद में आया, दस साल का हम प्रोडक्टिविटी देख के डिसाइड करते थे कि कितना टैक्स लेंगे, कहीं वन थर्ड, कहीं वन फोर्थ, कहीं हाफ भी लिया जहां की सैफरॉन कल्टीवेशन है जैसे कश्मीर में, कहीं वन वन फोर्थ ले लिया ट्वेंटी फाइव परसेंट जैसे राजस्थान वाले एरिया, सिंध में जो थोड़ा डेजर्ट प्रोन एरियाज हैं, और वन थर्ड जनरल लिया। तो इसमें भी ना लैंड का कैटेगराइजेशन है, पोलाज, पराती, छाछड़, बांजर। अब पोलाज तो आपको याद रहेगा, और ये ना उसी ऑर्डर में, मतलब आप देखिएगा क्या बोलते हैं इसको आप, डिसेंडिंग ऑर्डर कह लीजिए, डिसेंडिंग ऑर्डर ही है ना ये, क्वालिटी डिक्रीज करती जा रही है। पोलाद जो है सबसे फर्टाइल लैंड्स है, पराती उससे थोड़ा कम, चाचर उससे कम, और बंजर सबसे बेकार लैंड। तो अब इसको याद कैसे रखिएगा? पोलास तो याद हो जाएगा, देखिए इतनी प्यारी सी शक्ल है किरण पोलार्ड की, और पता नहीं इन लोगों के मुंह इतने क्यों सूखे हुए हैं, टेढ़ा मुंह करके बैठे हैं, जैसे लगता है कि सुबह सुबह क्लास लगेगी या क्लास अटेंड करने जा रहे हैं। तो पॉइंट here is कि पोलास तो पोलार्ड से याद रख लेंगे, किरण पोलार्ड। और दूसरे जो ये तीन है पीसीबी, ये पीसीबी आप कैसे भी याद रख सकते हैं। एक तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, इससे याद रख सकते हैं पीसीबी। दूसरा अगर आपको है कि सर हमें ना क्रिकेट क्रिकेट में इंटरेस्ट नहीं है, कुछ नया निमोनिक दो, तो आप इसको फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से भी याद रख सकते हैं, पराती, छाछड़ और बांजर। यहाँ पे इतना नहीं कि आपको क्या क्या है, बस ये ध्यान रखिएगा पराती एक साल के लिए छोड़ा गया, छाछड़ थोड़ा और छोड़ा गया तीन चार साल के लिए, बंजर सबसे बेकार लैंड है, ठीक है ना। तो ऑब्वियसली जो बंजर वाले लैंड होगी वहां पर टैक्स भी कम लगेगा। तो यही सारी बातें यहाँ पे चल रही है। वन थर्ड एवरेज प्रोड्यूस है, उस पर टैक्स लगता था, मुल्तान राजस्थान एटसेट्रा में वन फोर्थ है रादर देन सिंध मुल्तान, और सिंध में भी चेक कर लीजिएगा कितना टैक्स लगता था, कश्मीर में हाफ, क्योंकि सैफरॉन वहां ग्रो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, फोर्थ क्वेश्चन पे आते हैं। एक्ट्स दिए हैं, प्रोविजंस दिए हैं, अगेन आपसे पूछा गया है कितने करेक्टली मैच्ड हैं। और अब ना इस तरह के हिस्ट्री के जो मिक्स वाले क्वेश्चंस करेंगे इसमें आपको बड़ा मजा आएगा, क्योंकि इसमें ये होता है ना कि आपका सारा पोर्शन रिवाइज होता रहेगा। तो अब आप ये बताइए कि इसमें से कितने करेक्टली मैच हैं। चार्टर एक्ट 1813 एंडेड एक्टिविटीज पढ़ लीजिए इसको। तो आंसर क्या है? I think none, एक भी सही नहीं है, क्योंकि चार्टर एक्ट 1813 ने एंड नहीं किया, उन्होंने ये जो सेकंड वाला पार्ट है ये बोला। चार्टर एक्ट 1833 ने ये चीज की थी, ended activities of company as commercial body, वो एडमिनिस्ट्रेटिव बन गई। और ये जो अबॉलिश किया, ट्रांसफर किया पावर, ये 1858 का जो क्वींस प्रोक्लेमेशन है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है, उसने किया। तो मतलब तीनों के तीनों ही रॉन्ग है। आंसर क्या होगा आपका? None. Next question, last question पे आते हैं। और अब एक तरह से मॉडर्न इंडिया की तरफ आ गया। मैंने कोशिश किया क्रोनोलॉजिकली अरेंज करने का इस क्वेश्चंस को, ताकि आप एंशिएंट मीडिएवल से फिर मॉडर्न की तरफ जाएं। पांच इवेंट्स हैं, इसको आप क्रोनोलॉजिकली अगेन अरेंज कीजिए। और communal award, second round table, अब इसमें ना आप थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हैं, हो सकता है आपको चीजें आती हों, लेकिन फिर भी हो सकता है आप थोड़ा कंफ्यूज हो जाएं। तो उसके लिए ना थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि ज्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, बस सोचिए कि क्या क्या आपको पता है। ये 1935 लिखा है, मान लेते हैं 1935, ठीक है ना। ये साइमन कमीशन हम काफी सुनते हैं 1927, तो 1927 आपने यहाँ पे लिख लिया। तो हमें ये पता है कि थ्री पहले आएगा फोर से, लेकिन उससे कुछ ना आपका होगा नहीं, सारे में थ्री पहले है फोर से। और क्या क्या आपको पता है? अब देखिए, first round table, second round table, third round table. Ideally क्या होता है, आपको ये पता होना चाहिए कि सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में गांधी जी और अंबेडकर सर के बीच में मतलब कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, डिबेट चल रहा है सेपरेट इलेक्टोरेट्स को लेके, अनटचेबल्स के लिए, हरिजन्स के लिए। तो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में बातें चली और सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस पहले हुआ, कम्युनल अवार्ड जो है अगस्त 1932 में आया और इसके बाद पूना पैक्ट आया सितंबर 1932 में, ठीक है ना। तो मतलब सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस पहले आया, ठीक है ना, सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस पहले आया और हमें पता है कि ये, और उसके बाद आपका कम्युनल अवार्ड आया है टू वन फाइव तो हमें पता है कि टू वन फाइव ऑर्डर होना चाहिए। जहां भी टू वन फाइव ऑर्डर नहीं है उसको काट दीजिए। अब आपके पास ये दो ऑप्शंस बचे हैं, ए या बी, जिसमें कि टू वन फाइव ऑर्डर है। अब आपको ये चेक करना है कि फोर फाइव से पहले आया बाद में। अगेन फाइव जो काफी पहले आया फोर से, तो मतलब आपका क्या हो गया यहाँ पे ऑर्डर क्या हो गया three two one five four. Again देख रहे हैं आप, मैं भी सॉल्व कर रहा हूं, मेरे को भी टाइम लग रहा है बिकॉज पांच ऑप्शंस हैं, इसमें आप कंफ्यूज हो सकते हैं, बट कंफ्यूज मत होइएगा। स्पेशली जो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि तीन जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है इसका टाइम पीरियड याद रखिएगा। फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस उस टाइम हो रहा है जब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट इंडिया में स्टार्ट हो चुका था मार्च नाइनटीन थर्टी से, लेकिन मजा नहीं आ रहा था यहाँ के लोगों को। बहुत सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया, कहते हैं कि बी आर अंबेडकर और चेक कीजिएगा तेज बहादुर सप्रू, शायद वो तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करते हैं। और यहाँ पे ना वही बात चल रही है कि कांग्रेस नहीं आया, लोगों को मन नहीं लग रहा है, तो कांग्रेस को बुलाया जाएगा फिर अभी, और Congress second round table conference में आएगा नवंबर थर्टी से जनवरी नाइनटीन थर्टी वन और सितंबर के अराउंड आपका ये फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। अब आपको ना कमेंट सेक्शन में एक और चीज बतानी है कि डॉक्टर सी नतेशन ये कौन है, किससे एसोसिएटेड है, क्यों ये इमेज यहां डाला गया है, कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक है। Second round table conference सितंबर नाइनटीन थर्टी वन, दिसंबर नाइनटीन थर्टी वन, कांग्रेस पार्टिसिपेट करेगा तीनों में, बस इसी में कांग्रेस पार्टिसिपेट करेगा, थर्ड आरटीसी में उनको बुलाया भी नहीं जाएगा, ठीक है। आपको यहां पे क्रोनोलॉजी याद रखना है। पूना पैक्ट, इसी में डिस्कशन चल रहा है, डिबेट चल रहा है। फर्स्ट आरटीसी में मांगा था अंबेडकर सर ने separate electorates for untouchables, for Harijans rather. So second RTC में और डिबेट हुआ अगस्त नाइनटीन थर्टी टू में, ये एक महीने पहले रामसे मैकडोनल्ड ने कम्युनल अवार्ड दिया और फिर पूना पैक्ट हुआ, जिसको कि अंबेडकर सर ने अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती भी बताई। और फिर इसी साल एंड में थर्ड आरटीसी हुआ, और आरटीसी ये बहुत ही मतलब क्या बोलते हैं आपको, नीरस आरटीसी था। आईएनसी गया नहीं, फिर वो उधर वाले लोग बोल रहे होंगे कि आईएनसी को तो हमने बुलाया ही नहीं। लेबर पार्टी, कंजर्वेटिव पार्टी, ये दो पार्टीज हैं इंग्लैंड में, और इसमें कहते थे कि जो लेबर पार्टी है वो ज्यादा ज्यादा सिंपैथेटिक थी इंडियन कॉज को लेके। कहा तो यह भी जाता है कि जैसे आप क्रिप्स मिशन पढ़ते हैं ना, तो क्रिप्स जो स्टेफर्ड क्रिप्स थे वो लेबर पार्टी के थे, उनको भेजा था विंस्टन चर्चिल ने जो कि कंजर्वेटिव पार्टी के थे। तो इसके कारण क्या हो गया, कंजर्वेटिव उतना ज्यादा सिंपैथेटिक नहीं है हमारे कॉज को लेकर, लेबर पार्टी था। अब आपको ये बताना है कि जो हमारे दामाद जी हैं ऋषि सुनक, दामाद जी बना के रखा है हमने, ऋषि सुनक, वो किस पार्टी से हैं, वो लेबर से हैं या कंजर्वेटिव से हैं, ठीक है ना। कमेंट सेक्शन में बताइएगा ऋषि सुनक। तो ये सारी कुछ बातें हैं। अभी हमने पांच क्वेश्चन सॉल्व किए। आपका काम ये है कि मेरे को ये बताइए कमेंट सेक्शन में स्कोर क्या है। सेकंड चीज मेरे को ये बताइए पेपर मतलब जो क्वेश्चंस हैं और टफ करना है, इजी करना है, इसी लेवल पे रखना है, जो भी आपको मन करता है, और बाकी जो मैंने क्वेश्चंस पूछे हैं उसके आंसर्स दीजिए। So that's it, take care, be blessed, tata, bye bye, see you soon.